नमस्कार आप देख रहे हैं जौनपूर एस्पेशनूर। आपने सोसल मीडिया पर वाराल होती है कस्वीरे देखे होंगी पच्छूर की उतर पदेश के जौनपूर की लेके रामपूर छेत्र के पच्छूर की गाउं का और यहां पर देखते हैं पच्छूर की रोग माठि करने की नहीं दिया गया था यहां पर वह आये यहां राम फरमाये बैटे सुरच्छा दिये लेकिन जब से घटना हुआ है तब से यहां पर घर का कोई सदस्य भी यहां नहीं रहता क्योंकि डर का मोहल बराबर बना हुआ है कही अपरादी घटना नकरी और उनका इन लोगो इस शचट परेंगे इस तरह के का बयान अशा है यह लोग करे है इस लोग आ लगा रहे हैं बागी की दिधा यहां पर दिखेंगे इस लोकेशन पर है आई हम आपको दिखाते हैं अगी की तस्वीर जहां पर इनके प्टाजी को गोली इमार दी यहां पे अदेर से प्यक्त हा इधर से पूरा प्यक्त कर बस यही जगर खाली था चारों तरफ प्यक्त अब भिस्तर नीचे लगा होगा ने श्रूपर ही लगा था लगदी उसके उपर तो आप सभी को गाइड लाइन के साफ से बलड तो नहीं दिखा सकते लेकिन देख सकते यह वही जगह है यह पूरा प्यक था चारो तरफ से और इनके पिता जी थे इनके पिता जी को गोली मार का सर में बोली ले अधर कजले टी क्यों है और मुझ ढका हुआ था ऐसे में मारा है गोली कोई न कोई तो हाँ होगा जानकारी देने के लिए कोई न कोई है कोई देख रहा होगा जरू ऐसे तो कोई होई नहीं सकता सवाली नहीं है हम लोग राथ को 12 बजे तक यहां पर पडाका उडाका छोड़ा के गए थे घर के अच्छा हाँ सबसे बड़ी बात ही है कि यहां पर कोई भी प्रसाथन का यहां पर नजर नहीं आए यहीं पर इनके पिता जी को गोली मार का थ्या कर दी गई और इनके साथ जोरो जबर जस्ती जो कि अगया आप वीडियो में साफ देख सकते हैं लाइब में भी हमने आपको दिखाया इस तरीके साथ के इन लोगों के साथ जबर जस्ती की गई है और बोडी ले जाकर जला कर कहानी खतम की गई जब से अभी तक प्रसाथन का कोई भी प्रसाथन को जब चाहिए कि वहां पर जाकर इनके घर पर जाकर सुरक्षा देना चाहिए वहां पर एक ब्यक्ति रात को कल के रात में आया और एक माता जी थी वीडियो में देखेंगे तो आप सो को समझ में आ जाएगा वो साप कर रही कि अन दूसरे का नाम लेकर निकल गया वहां ते आगे की तरफ माता जी पिछा करती ही गई देखी तो पता ने चला किस तरफ चला गया और यही चीज है कि यह लोग पहुंचे हुए हैं यह पर और पहुंचकर गटनाओं का अंजाम दिया पर पिलावपर सहसन उस ब्यक्ति को गिरफ्तार कर चुकी है जो ब्यक्ति मारा है उसको गिरफ्तार कर चुकी है और इसी जगह पर घटना को अंजाम दिया गया था सामने देखेंगे तो वाओ यह दुद्वार हम आपर इहां पे दिखा दिते हैं घटना को इस तरीके से अंजाम दिया गया था यहां पर जो खटिया पड़ी हुए खा दिया गैं उसके बाद राट को पता नहीं चला रात को पता नहीं चला था हमारी माता जी यहां से घर मता नहीं अनल के बाद नहीं करें तरह हम लोग रहने के बाद यहां पर आया तो शार 3sterатаbbe को 112 नमबर आई भी इसकी बाद बोली कि आपना 113 कॉल करें लोग रिपोर्ट करेंगे तो हम लोग कॉल किये इसको बात इंबुलेंस को बुलाएं इंबूलेंस आई इंबुलेंस में प्रशाशन जैबर जश्थी लदवाई इंबुलेंस में उठाओ लादू बौडी गरम था तो हम लोग भाई हो सकता है कि जान हो तो यहां ते पटा चल जाएगा हो सकता है वाई यह मानी बात नहीं है कि बढ़े ही टाक्ट हमें इलाज होता है किसी चीज का कि चोटी भी जख-" हाँ!" जब जादा से संदि यह और آसपद होता है तो जब जादा दिकत होगा तो लेकिन आप लोग कह रहे थे कोई मर गया था उस वक्त में अपने नजदी की दिखाऊंगा जहां नजदीक रहेगा बचाओ करने के लिए और यस्टा साब ने एक गल्ती किया कि हमारे नजदीकी हास्पिटल ब्लाक में नहीं लेकर जाने दिये अबूलेंस को मरिया जबरजस्ति करने पर लेके गए इंबूलेंस वाला उसको डॉक्तर मना कर दिया दुख्टर मना किया घर पे लेके जाओ करिवार को बॉड़ी हैंड़ी करने की वज़ाए छोड़ो जबरजस्ति यांड़ी को बहाँ तुम होते कौन हो बात करने वाला अगर बॉडी में नहीं जान है तो पहले परिवार के परिवार वालों को बताएंगे इसके बाद आप पोस्ट माडम लेके जाओगे तुम अपने मरजी से नहीं कुछ कर सकते हो नहीं जो परिवार पड़ा हुआ है उसके हिसाब से हम अथार्टी नहीं मिली वो गाली रोड पर ही खड़ा कर दिया यह साब जो ड्राइबर थे रभी करके जबर जस्ती अम्बूलेंस में बैठा आपको मैं वीडियो दिखाया हो इसके बाद अबूलेंस से एससाब खुर लास निकाल के अपने गाली में ला दे उसमें एक भी आज़ी लेडि पॉलिस नहीं ती लेडिप पॉलिस नहीं थी लेडिप फुरुम लेडिप नहीं ती उसके बावजूद भी मेरी मां का उल्ड ब对। हाथ पकड़ के जबर्जस्ती अंदर क्यों बैठाए इसका पर्मिशन में इसमें यस्टो साब खुद पैसा लेके मामला रफा दफा करना चाहते थे जल सजल्द मामला खतम कर दिया जाए देखिए यह प्रसाशन के हैं और देखिए प्रसाशन है आप हमको सीकुरिटी करने प्रसाशन की गलती नहीं है और जो आरोप लगा रहा है हम लोगों के उपर हमारा तो परिवाज वैसे ही खतम हो गया है और जो अब यह उनको लड़के है जिनको गोली मारी गही है आब उनकी तकलीप को समझेगा अपनी तकलीफ बया कर रहे हैं, कोई मीडिया कर्मि दिखाने के लिए तया नहीए, उपनी तकली फूल करते हैं को कोई नहीं जिल सकता कोई भी भी हो सचछा नहीं जिल सकता और änके पितजी को मार अग्र formats वे प्यूली मार सबसे बड़ा सवाल यही है प्रसातन पर बराबर इस तरीके का आरोप लग रही है है कि जब ठाने मंगने गए तो आपको सुरक्षा के लिए तो आपको दिये नहीं कोई क्यों पर बोलते हैं कि हम लोग क्मारे लिए बैठे क्या खाले इसा बोल रहे हैं बताइए पर फादान पुरक्षा के लिए होती है कोई दोराइन की अभी तरह मतलब जो मामला अब जो नीज पर बयान आया है जो भी आया है उसका जाच चिक क्यूं नहीं हो पाया अभी तक के लिए भी बोले चल रहा है चल रहा है कब तक आएगा अच तीन से चार दिन होगे हम अम लगो लेकर घटना को लेकर अभी कितना दिन चाहिए उनको जांच के लिए बताईए ऐसे ही प्रसासन का रुतबा अलग हिलक दिखता है और आप लोग क्या सोचते हैं इस बारे में कमेंट करके ज़्यू बताईएगा यहां पर देखेंगे प्रसासन कोई विभ्यक्ति नहीं है वहां पे भी देखेंगे तो कोई विभ्यक्ति नहीं चारो तरफ चारो आपर ब सिरह के कि आप यहalities लोग करें हम दिखा देते हैं अप लोगों को इनका आ रोप यह कि प्रसासन सुनी नहीं है और कारवाई हम नहीं करी है अब बताईए क्या किया जा法 आयो हम पत्रकारों का काम होते हैं दिखाना करना अब यहां पर भी कऱू कोई नहीं है जिआ जब से घटना ही एक रक पर भी कोई रही है इस जगा पर भी कोई नहीं ही धेखियो ज день कि यहां पर है यहां पर भी कोई नहीं अगर अप कान नहीं होता अगर आरोप लगा रहा है तो कम ज़े कम उसके तक्तों की जाच होनी चहिए क्या कि भी सत्ता क्हा है क्या सच्चाई है क्या नहीं है उसकी तो जाच होनी चाहिए प्रसासन का काम यह है अगर कोई ब्यक्ति की मृत्ति हो जाएगी वो मर जाएगा उसके बाद प्रसासन को लेकर क्या करेगा न्याय मांगते पिरेगा वही है जेल में जाएंगे तिसारे तीन साल कात साल जेल होग वीडियो को डिलीट करवा जाता है दबाव डालकर बहुत को बड़ी सरी कहानी बनाई जाती है अब दूर दूर तक कोई प्रशाता निया जबकि इन लोगों को सुरक्षा चाहिए इनके पिता जी थे हैं जो इस पायर हो गए हैं हिए और यह लोग सुरक्षा मांग रहें कि सर माया स्व अपराधी कल रात को आया है कभी भी कोई धु गटना करदे हम हमें सुरक्षा चाहिए यू का चाहिए एक ऊज़ानपुर कई संच्वान जगार नेक हाहिए कि उस दीन की घटना ज़ानपूर को गटना देखे आप लोग 30 साभ दियंत आप साभी कठा हो गए थे पत्रकार से लेके सब गठा है कोई ट्यार पी लोने कि कोई माम लोग दबाने के मतलब साभ पत्रकार से लेके सब मीडिया कठा हो गए लेकिन अभी घटना जो हुआ है उसके बाद भी कोई सूचना दे रहा है उंका बेटा करने के लिए रही कि लाया मना कर दिया गया पिलाल इस बारे में उत्रप्रदेश पूलिस के बारे में आप लोग क्या रहा है कमेंट करके जड़ बताईएगा, ये भाई के साथ अभी तक कोई न्याय नहीं हुआ है, और इनको सुरक्षा की मांग कर रहे हैं, अभी भी इनको सुरक्षा कोई कुछ नहीं मिला हुआ है, और कुछ आरोग ये भी है, पत्रकारों ने पूरी वीडियो को दिखाया नहीं, नहीं बताया, मामले को दबाने का प्रयास किया, तमाम तरीके के सवाल है, फिलाल आप लोग क्या सोते हैं, इस बारे में कमेंट करके जड़ बताईएगा, देख तेरे जोनकूर अप्रेसिं मने सुमार के साथ, जाये जायवारत, नमस्कार